हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे e gram swaraj mobile app को कैसे install करना है और कैसे उसको यूज़ करना है। वीडियो को आखिरी तक देखें ताकि आप भी पूरी जानकारी जान सके। तो चलिए बिना टाइम गवाए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में e gram swaraj का प्ले स्टोर में जाकर सर्च करना है और इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको install करके उसको install पर क्लिक करके डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद यहाँ आपको ओपन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा e gram swaraj mobile app. तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट स्टेट, तो यहाँ पर आपको अपना राज्य सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको तालुका सिलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको ग्राम पंचायत यानी कि अपना गांव सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो पंचायती राज का लोगो भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर ये सब सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप ईयर भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर हम 2020-21 का ईयर सिलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप ईयर डिटेल देख सकते हो और यहाँ पर अप्रूव एक्टिविटी भी देख सकते हो। तो यहाँ पर मैं उस पर एक्टिविटीज़ पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो total work, ongoing work, completed work, और यहाँ पर आप काउंट देख सकते हो और यहाँ पर आप अमाउंट भी देख सकते हो। तो अभी ये ऐप आज ही लॉन्च हुआ है, इसलिए यहाँ पर आपको ज़ीरो ज़ीरो देखने को मिल जाता है अमाउंट। तो ऐप पुरानी होगी और उस पर डेटा अपडेट होगा तब उसका पूरा डेटा आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ से आप फाइनेंशियल प्रोग्रेस भी देख सकते हो, तो उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करोगे तो आपको इस तरह का कुछ इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं उनको स्क्रीन को जूम कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फाइनेंशियल ईयर और रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर। तो यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो दिखाई दे रहा है क्योंकि ये ऐप आज ही लॉन्च हुआ है इसलिए। तो यहाँ पर आप ये थ्री लाइन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोकल बॉडी को चेंज भी कर सकते हो और यहाँ से आप लॉग आउट भी कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।